हेलो गाइस वेलकम टो एमद इन्फो टैक तो गाइस अज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर चस्मों के बारे में किस चस्मे में क्या खासियत है किस चस्मे को किस नाम से जाना जाता है किस चस्मे की पहचान आप किस तरह कर सकते हैं यह सारी चीज़े डिसकस करने वाले हैं इस ब्लू अगर हम बात करते हैं यहां पर green की तो green होता है आपका eye size और अगर हम बात करते हैं यहां पर blue orange वाले की तो orange जैसे कि आप देख सकते है picture में कि यहां पर आपका bridge size है और यह side का यह temple तो यहां पर देख सकते हैं लेंस को क्या कहते हैं लेंस कहां पर होता है और आपका नोस पैड कहां पर होता है आपका रिम क्या होता है स्कुरू क्या होता है टेंपल टिप क्या होती है ठीक है यहां पर सारी चीज आपकी दर्सा रखिए तो इसको आप एक जिगा नोट डाउ तो आए चलते हैं वागे अपने मेन काम के तरफ कि कौन सा फ्रेम क्या है और क्या नाम होता है तो सबसे पहले फ्रेम की बात करते हैं वगरे हैं पर तो सबसे पहले फ्रेम जो आता है यह आता है कार्बन फ्रेम कुछ इस तरह के दिखता है यह अपने अपने दादी को दादा आपको किसी को लगा के वे देखा होगा इस साइड में यह स्प्रिंग इसके जिसको हम बॉक्स इस्प्रिंग भी कहते हैं यह आपको देखने में अच्छा नहीं लग रहा होगा चाहे लेकिन यह काफी टिका होता है इसको हम कार्बन फ्रेम इसलिए कहते हैं कि कार्बन के बा पर फिर्म काफी जादा चलते हैं अब बात करते हैं जो वार पास दूसरा प्रेम आता है इसको हम पॉलिमाइट के नाम से जानते हैं इसको हम पॉलिमाइट फिर्म कहते हैं यह देखिए इसको भी आपने काफी लोगों को लगाए वे देखा होगा अपने दादा को दादी को तो यह जो इस्टी कही है पतली है इसको हम पतली इस्टीक वाला कह सकते हैं कह सकते क्या है कहते ही है और इसमें देख रहे हैं आप साइड में इसमें भी स्प्रिंग लगी ह इसकी क्वालिटी चाहिए आपको अजीब से लग रही हो लेकिन इसके अंदर वायर गया हुआ यह देख सकते हैं आप आपको वीडियो में थोड़ा बहुत दिख भी रहा है तो यह भी काफी अच्छा अगर हम बात करते हैं यहां पर तीसरे फिल्म की अपने तो तीसरे फिल जो की लेडिस के लिए अच्छा रहता है यह लेडिस को अच्छा लगता है यह साइट के डिजाइन लेडिस के ऊपर अच्छा लगता है इसमें देखिए स्प्रिंग इसमें जो स्प्रिंग है वह साइड में दे रखिए जश लाई के बॉक्स स्प्रिंग है इसको से अब कहीं से भी तोटने तोड़ान नहीं आती है अं Brent's में यह फ्रेम सस्ते भी आते हैं और यह डिकाओ भी होते हैं और ये ठोटे नहीं जल्दी जैसे क्या अपनी देख ही लिए दिया अगर हम बात करते में प종 mix करेंग के बारे में कि हमार दुसर्ण अगला फ्रेम आता है यहां पर अब किसको काते है टी आर प्रेम भी श्मीद ऐसने स्थे आप साइडंब्स में भी सपिन् कल्गी हुए है आग यह साइड में देखिए में बंपके करिंग लगी है यह हैं पर लेकिन हां टिका हुँ है चल जाएगी अपकी साल भर छे महीन है यह साइड में देख सकते हैं लोगों भी लगा हुआ यहाँ पर कि अगर बात करते हैं अगले फ्रेम के बारे में अगला आता यहां पर इसको हम कहते हो आप सुप्रार भी करके हैं अगर आपको इसका इसका डिपरेंस नहीं पता हाँ तो मैं आपको वीडियो के की विसके दो कौन से प्रेम को क्या कहते हैं आप यहां पे इसमें भी सपरिंग को एकMe and यहां पे देखिए पैचानना किस तरह इसको कि वाइर इस्प्रिंग है की नहीं है यह देखिए यहां पे आपको एक सिलिवरलग की स्प्रिंग दिखनी डी है निकली धोड़ी सी उससे नहीं कि प्यंसों आपनता आपके निक्मिक्प sabemising सकते हैं वो जल्दी नहीं आता है लेकिन इस नोस पैट में क्या होता है कि नोस पैट मुड़ते नहीं है इसलिए आपकी नाग पर निसान जल्दी आ जाता है तो अगर आप यूज कर रहे हैं तो मैं प्रिफर करूंगा कि सिलिकोन नोस पैट वाला फ्रेम यूज करें या उनसे जब मे απIFA सिलिकोन नोस पैड मिलेगा और इसमें जो कि वहाइट श्रीन नहीं होगी वाइट स्प्रिंग में क्या होता है शेवज बता दुके होती है के सब्सक्राइब हरका इस लेकिन कंशील स्प्रेंग उसमें वह डोन iç तो प्राणी यह यह नहीं होगी है कि अगर आपका फ्रंट ठीक है आपको आली's क्रवानी है तो तो आपके खाई डंडी डंडी चेंज हो जाएगी लेकिन कन्सृल श्ञक आगे देखने वाले हैं उसमें डंडी आपकी चेंज नहीं होती है अरि-अब ум बात करते हैं या पर कंसील फृ reduce बारे में जैसे कि आप मैं रात में देख सकते हैं यह सुपरा है इसलिए ये वायर चेंज नहीं होसकती है अगर यह फ्रेम में कुछ भी होता है डंडी खराब हो जाते हिए डंडी की पॉलिष चली जाती है तो यह आपको फूरा फेम ही चेंज करना पड़ेगा है यह आपकी साइट की लिट चेंज नहीं हो यह देखिए तो जो नोस पैट मुड़ जाते हैं उनकम सिलिकॉन नोस पैट कहते हैं यह देखिए आराम से मुड़ जा रहा है यह तो यह आपके अनाग पर दवाब नहीं बनाते हैं इससे कि आपके नाग पर दाग नहीं आता है वही अगर हम वाइट स्प्रिंग वाले फ्र लेक्सिबल है इसलिए यही डिफ्रेंस है किसी कोष्टिंग ज्यादा होती है उसकी कोष्टिंग कम होती है आगर agset करते हैं अब हम बात करते हैं यहां पर टीयार फ्रेम के बारे में तो टीयार फ्रेम में देखिए जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर यहां पर साइड में स्विडिंग भी है इस में अब इसको मोड़ के देखते हैं कि टीयार है या नहीं है यह देखिए पूरा मोड़ जा रहा ह तो यह अच्छी quality का TR भी है यह देख सकते हैं यह पूरा मोड़ जा रहा है कहीं से भी मोड़ दीजिए कोई दिक्कत नहीं आ रही है तो यह होते हैं आपके TR यह अच्छे होते हैं Casting भी हम किसकी कम है क्योंकि यह जादा अच्छे क्वाल्टी का नहीं है और ज्जादा बेकार पॉलटी का भी नहीं है क्योंकि यह आप देख सकते हैं ही है कहीं सही मोर्डी लीजर यह यह ब्रेक नहीं हो रहा है है कर देखिए सायद मंसमें इस प्रिंग भैर इसको हम कपजा कहते हैं कपज़ सकते हैं आप है कि श्प hadeENDE सकते ही आप में स्कूरिंग आपको इस्परिंग इसह सतरा होती है और यह आपका कब्ज वाला फ्रेम है तो इसकी तूटने के सिकाय तित्ती जल्दी नहीं आती है लेकिन हाँ यह तूट सकता है यह टीयार जैसी कॉल्टी नहीं है तो यह तूट सकता है अब हम बात करते हैं यहाँ अपर एसीटेट फिल्म के बारे में तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कि यह से कंस्यूल वाँडी सुप्राइसीटेट थी मेटल में जो थी वह इसकी क्वालटी जितनी अच्छी थी उतनी अच्छी कॉल्टी इसकी भी है यह दिखे साइ पूरो निम्बर लिखा होता है वायर पड़ी होती है और यह पूरो नुम्बर लिखा होता है वायर्पड़ी होती है तो आपको इसके अंदर क्या एक उनसे फिर्म को क्या कहते है किस फिर्म का क्या नाम है है यहां पर देख सकते हैं साइड में यहां पर आपको पूरा मॉडर नंबर लिखा होता है वायर पढ़ी होती है इसके अंदर और एकटेट में आपको कालर काफी अच्छी अच्छी मिल जाते हैं लेकिन वही चीज ह हम पसे हम लाग लग लग फ्रेम बारे में किस फेम का क्या नाम है किस फिर्म को आप किस तरह पreצंसिकते हैं इसकी क्वालिटि कैसी है इसकी कॉलिटि कैसी नहीं है तो गाइस आज के लिए बज़त नहीं मिलते हैं आपने किसी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बावाए